Hello student, this is Abhishek Pandey, your agriculture mentor, और आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Agripoo. तो आज के हम लोग इस लेक्चर में क्रॉपिंग सिस्टम और क्रॉपिंग पैटर्न के बारे में पढ़ेंगे और कौन-कौन से क्रॉपिंग सिस्टम है, उनके क्लासिफिकेशन कैसे किए गए हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ क्या लिखा है, क्रॉपिंग सिस्टम। क्या लिखा है? क्रॉपिंग सिस्टम। तो क्रॉपिंग सिस्टम का डेफिनेशन क्या है उसको जान लेते हैं। It is defined as the order in which the crops are grown और cultivated on a piece of a land over fix period. तो क्रॉपिंग सिस्टम का मतलब क्या है कि एक पर्टिकुलर पीस ऑफ लैंड में जो क्रॉप्स को उगाया जा रहा है, ठीक है, या ग्रो किया जा रहा है, उसी को हम क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर समय के लिए उसी को हम क्या बोलते हैं, क्रॉपिंग सिस्टम बोलते हैं। जिनके क्रॉपिंग सिस्टम के अंदर आएगा मोनोक्रॉपिंग, intercropping, मिक्स क्रॉपिंग, ये सारी चीज़ें आएंगे। Relay cropping, ratooning cropping, different different kinds के क्रॉपिंग सिस्टम हम लोग को पढ़ना है। अभी हम लोग इसी वीडियो में बात करेंगे। ठीक है, क्रॉपिंग पैटर्न क्या होता है? पैटर्न देखिए, क्रॉपिंग सिस्टम तो बता दिए, एक particular fix period of time में जो भी आप क्रॉप उगा रहे हैं एक लैंड पे, उसे क्या बोल रहे हैं, क्रॉपिंग सिस्टम बोल रहे हैं। लेकिन क्रॉपिंग पैटर्न मतलब किस पैटर्न में लगा रहे हैं, तो the yearly sequence and the spatial arrangement of crop on a same piece of land over a same period of time is known as cropping pattern. तो क्रॉपिंग पैटर्न का मतलब क्या है कि आपने एक साल में क्या-क्या लगा रहे हैं, किस तरीके से लगा रहे हैं, उसी को हम क्रॉपिंग पैटर्न कहते हैं। On a piece of a land over a fix period of time, on a same period of time. कहने का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए आप एक साल में क्या लगाए, पहले आप, अ, पैडी लगाए, पहले आप धान की खेती किए, ठीक है, उसके बाद आप वीट लगाए, उसके बाद आपने क्या ले लिया, कुकुम्बर, खीरा कुछ ऐसा ले लिया, ठीक है। तो आपने क्या किया, खरीफ में वो लगाया, रबी में वीट लगाया और जायद में ये लगा दिया। तो आपका ये एक पैटर्न बन गया। क्या बन गया, एक पैटर्न बन गया। तो इसी पैटर्न को आप बार-बार फॉलो कर रहे हैं, तो ये हो गया पैटर्न। और क्रॉपिंग सिस्टम का मतलब क्या है कि जो आप लगा रहे हैं, जो आप क्रॉप उगा रहे हैं एक साल में, वही है आपका क्रॉपिंग सिस्टम, जिसमें आप मिक्स क्रॉपिंग, इंटर क्रॉपिंग, ठीक है, relay cropping, एले क्रॉपिंग, बाकी सारी चीज़ें करते हैं, करते हैं on a period of time. बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो क्रॉपिंग सिस्टम के टाइप्स हैं, जिसमें आता है मोनो मोनोकल्चर, जिसे हम मोनोक्रॉपिंग कहते हैं, मिक्स क्रॉपिंग कहते हैं या multiple cropping कहते हैं, और, अ, फॉलोइंग और फैलोइंग रोटेशन, जो फैलोइंग होता है रोटेशन में उसे भी हम काउंट करते हैं। तो तीन प्रकार के हैं, एक है मोनोकल्चर जिसे हम मोनोक्रॉपिंग कहते हैं, दूसरा है multiple cropping, ठीक है, और तीसरा है फैलोइंग या फैलोइंग रोटेशन, ठीक। तो मोनो मोनोकल्चर क्या है? मोनो का मतलब आपको पता ही है, सिंगल होता है। मोनो का मतलब क्या होता है? सिंगल। और कल्चर का मतलब जब हम एक ही पीस ऑफ लैंड पे बार बार एक ही पौधे को लगा रहे हैं on a period of time, एक फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम के लिए, तो उसे हम मोनोकल्चर कहते हैं। तो डेफिनेशन देखिए यहाँ लिखा होगा, The cropping system in which only one major crops are grown on the same piece of land year after year. जब एक ही क्रॉप्स को आप एक ही जगह पे बार बार लगा रहे हैं, जैसे मान लीजिए मेरा एक खेत है, उस पर हम गेहूँ लगाएँ, फिर गेहूँ लगाएँ, फिर गेहूँ लगाएँ, फिर गेहूँ लगाएँ, इसी चीज़ को बार बार हम रिपीट कर रहे हैं, तो उसे हम मोनोक्रॉपिंग कहते हैं। गेहूँ के अलावा हम कुछ लगा ही नहीं रहे हैं, भले उसको खाली छोड़ दे रहे हैं लेकिन कुछ नहीं उगा रहे हैं, तो उसी को हम मोनोक्रॉपिंग या मोनोकल्चर कहते हैं। समझ में आ गया? और इसका एक और डेफिनेशन है, repetitive growing of only one crop on the same piece of land year after year is known as monocropping. तो एक ही ज़मीन पे एक ही क्रॉप को बार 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 उगाना, उसी को हम मोनोक्रॉपिंग कहते हैं। फॉर एग्जांपल राइस राइस, तो आपने एक बार राइस लिया, फिर एक बार और राइस ले लिया एक साल में, ठीक है। मान लीजिए अस अमन बोरो भी होता है राइस में, अस जो खरीफ में होता है, अमन शायद रबी में होता है, जायद में बोरो होता है, ठीक है, बस चेक कर लीजिएगा आप लोग। तो राइस को हम लोग तीन बार लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे नॉर्दर्न स्टेट पे देखा जाए तो राइस ज़्यादातर खरीफ क्रॉप में उगाया जाता है, खरीफ सीजन में लगाया जाता है। लेकिन अगर आप साउथ में चल जाइए तो वही रबी के सीज़न में भी वहाँ क्या होती है, राइस की सोइंग होती है, राइस को वहाँ ट्रांसप्लांटिंग होती है, और जायद में भी होती है कुछ जगह पे। तो उसी को हम नाम दिए हैं अस अमन बोरो। तो राइस राइस दो बार लगा लिए तो उसे क्या बोल दिए, मोनो क्रॉपिंग बोल दिए। इसी तरह बाजरा बाजरा उगा रहे हैं तब भी वो भी मोनोक्रॉपिंग का एग्जाम्पल है। तो ये क्या है, एक ड्राई लैंड या इरिगेटेड एरियाज़ के लिए है। ड्राई लैंड या इरिगेटेड एरियाज़ के अलग-अलग होते हैं। जैसे मोनोक्रॉपिंग जो क्रॉपिंग सिस्टम है वो बटा हुआ है, मोनो ड्राई लैंड एरियाज़ का अलग क्रॉपिंग पैटर्न फॉलो होगा, क्रॉपिंग सिस्टम फॉलो होगा, और इरिगेटेड एरियाज़ के लिए अलग होगा। ड्राई लैंड एरियाज़ के लिए मतलब जहाँ पानी की कम 1050 मिलीमीटर से कम की पानी वहाँ बरसती है, रेनफॉल होती है, तो उसे ड्राई लैंड एरियाज़ कहते हैं। इरिगेटेड एरियाज़ जहाँ आप फ्रिक्वेंटली पानी जो इरिगेशन के लिए होता है वो मौजूद होता है, तो उसे हम इरिगेटेड एरियाज़ कहते हैं। ठीक है, now moving to the next page.
एडवांटेज ऑफ मोनोकल्चर और मोनोक्रॉपिंग। तो मोनोक्रॉपिंग और मोनोकल्चर का क्या एडवांटेज है? तो देखिए एडवांटेज क्या है, convenience in sowing with the help of machinery under mechanise farming. तो देखिए मोनोक्रॉपिंग में क्या कर रहे हैं, बार बार आप एक ही फसल को उगा रहे हैं तो उनकी सोइंग आपको आसानी से हो जाएगी, मतलब बार बार आपको ज़रूरी नहीं है कि आपको फील्ड प्रिपरेशन उतना ध्यान से करना है, क्योंकि हर पौधे की अलग-अलग फील्ड रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ आप बार बार एक ही पौधा बो रहे हैं तो आपको पहले से पता रहेगा और सारा पहले से वेल सेट रहेगा, तो ज़रूरी नहीं है कि आप बार बार करिए। तो आपको कन्वीनियंस होती है, मतलब बहुत आसानी से इसकी सोइंग हो जाती है। It is convenient for harvesting with the help of machinery, ठीक है, तो हार्वेस्टिंग मशीनरी से आसानी से हो जाती है। डिसएडवांटेज क्या है, इसका डिसएडवांटेज क्या है देखा जाए तो sometime fertility and productivity of the soil are lowered if suitable soil management practices are not followed. देखिए इसमें क्या होता है कभी-कभी कि आप जब एक ही फसल बार-बार उगा रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि जो फर्टिलिटी और प्रोडक्टिविटी लेवल है सॉइल का, जो फर्टिलिटी एंड प्रोडक्टिविटी लेवल है सॉइल का, वो क्या होता है, कम होने लगता है। वो क्या होता है, कम होने लगता है। क्यों कम होने लगता है? क्यों? क्योंकि पौधा जो होता है वो बार-बार एक ही सॉइल से न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब कर रहा है। तो जब बार-बार एक ही सॉइल से बार-बार न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करेगा तो जो सॉइल में जो न्यूट्रिएंट होंगी उनकी वैल्यू कम होने लगेगी, उनकी जो उपलब्धता थी वो कम होने लगेगी। जब उनकी उपलब्धता कम होगी, जब उनकी अवेलेबिलिटी कम हो जाएगी, तो जाहिर सी बात है सॉइल डिटोरिएट हो जाएगा। सॉइल के पास वो क्षमता नहीं रह पाएगी कि वो पूरा न्यूट्रिएंट पौधे को प्रोवाइड कर पाए। तो इससे क्या होता है, soil fertility level भी क्या होती है, डाउन होने लगती है। सॉइल स्ट्रक्चर में भी डिटोरिएटेड, तो सॉइल का स्ट्रक्चर भी बदलने लगता है। आपको पता ही है जैसे ग्रेवल सॉइल था या क्ले सॉइल था, वो धीरे-धीरे क्या होता है, चेंजेस आने लगते हैं। Increase infestation of pest disease and waste, ये भी देखने को मिलता है जब आप मोनोक्रॉपिंग करते हैं तो आ, जो आपका आ, इंसेक्ट का इन्फेस्टेशन होता है या पेस्ट का या वीड का, वो बढ़ने लगता है। क्यों? क्योंकि जो भी आप दवा छिड़क रहे हैं, जो भी आप पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड और वीडीसाइड स्प्रे कर रहे हैं, अब बार बार सेम पौधा लगा रहे हैं, तो उस पौधे के अंदर एक रेजिस्टेंस कैपेबिलिटी डेवलप हो जाता है, जो कि अब उस फर्टिला आप जो फर्टिला वीडीसाइड स्प्रे कर रहे हैं या इंसेक्टिसाइड या जर्मीसाइड जो भी आप स्प्रे कर रहे हैं, उस पर उनका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, जिससे कि वो पौधा उस पेस्टिसाइड के ग्रो करने के बाद भी आसानी से क्या हो रहा है, डेवलप हो रहा है, ग्रो हो रहा है। तो ये भी देखने को मिलता है मोनोक्रॉपिंग के अंदर। तो ये सब इसके कुछ डिसएडवांटेज थे, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे इसमें intensive cropping system. Intensive cropping system में multiple cropping आता है। Multiple cropping में देखा जाए तो जैसे कि हम एक ही फील्ड पे क्या करते हैं, एक ही फील्ड पे जब हम एक से ज़्यादा फसल लेते हैं, एक साल के अंदर या एक सीज़न के अंदर एक से ज़्यादा फसल लेना स्टार्ट कर देते हैं, उसको हम multiple cropping कहते हैं। तो multiple cropping को दो भागों में बांटा गया है, parallel multiple cropping and sequential multiple cropping. तो कोशिश हम ये करेंगे कि आपको multiple cropping जो है, पैरेलल multiple cropping, उसके बारे में हम बता दें, ठीक है, उसके बारे में बता दें, ठीक है। तो पैरेलल multiple cropping के अंदर देखा जाए तो इसके पांच सब टाइप्स हैं, mix cropping, intercropping, relay cropping, alley cropping and multi storeyed cropping. तो ये नाम देखने में बहुत छोटे-छोटे लग रहे हैं, सबके अलग-अलग मतलब है, सबके अलग-अलग एग्जाम्पल भी हैं और सबके अलग-अलग एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज भी हैं। तो सबको आपको डिटेल में पढ़ना है, इसी लेक्चर में देखना है। तो चलिए आगे चलते हैं हम लोग। पहले हम लोग multiple cropping के बारे में बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? Multiple cropping के बारे में। तो multiple cropping क्या है? The cropping system in which two or more crops are grown either in succession or sequence or association for entire or part period of their life cycles on the same field in a year is called multiple cropping. Multiple cropping का मतलब क्या होता है? जब दो या दो से अधिक पौधे को आप बारी बारी से या एक साथ उगाते हैं, एक ही पीरियड में उगाते हैं, एक ही क्रॉपिंग सीजन में उगाते हैं, ठीक है, तो उससे क्या, और एक ही फील्ड पे लगाते हैं, तो उसी को हम multiple cropping कहते हैं। जहां आप एक पौधा पा रहे थे पूरे साल में, जैसे बस गेहूं लगा रहे थे, यहाँ क्या कर रहे हैं, एक ही साल के अंदर आप बहुत बहुत सारे पौधे उगा रहे हैं, तो उसी को आप क्या कर रहे हैं, multiple cropping कहते हैं। बात समझ आ गया, डेफिनेशन समझ आ गया। The cropping system in which two or more crops are grown either in succession, association or sequence for entire or part period of their life cycle on the same piece of same piece in a year is called multiple cropping. तो एक साल में आप एक से ज़्यादा पौधे को ले रहे हैं या दो से अधिक पौधे को ले रहे हैं तो वो multiple cropping के अंदर आएगा। Multiple cropping में देखा जाए तो एग्जांपल जैसे क्या हो गया, पहले आप सोरघम लगा दिए, खरीफ में आपने क्या लगाया, सोरघम, फिर वीट लगाया, फिर ग्रीन ग्राम लगाया। ये पहले आपको बता दिए, जब भी क्रॉप रोटेशन का एग्जांपल दिया जाता है तो पहले खरीफ, फिर रबी, फिर जायद। तो आपने खरीफ में क्या लगाया, सोरघम लगाया, रबी में आपने वीट लगाया और जायद में आपने क्या लगा दिया, ग्रीन ग्राम लगा दिया, या तो फिर से आ, ग्रीन ग्राम लगा दिया रबी में, ठीक है। Maize, wheat and green gram, maize, wheat and green gram इसका एग्जाम्पल है। दूसरा, तीसरा है, थर्ड एग्जाम्पल क्या है, rice, wheat and Bengal gram linseed, Bengal gram linseed, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं पैरेलल multiple cropping की बात करेंगे। अभी हम लोग बता रहे थे पैरेलल है और एक सिक्वेंशियल है। तो पैरेलल में क्या होता है, when two or more crops are grown in association for part or entire period of their life cycle is called, uh, is known as parallel multiple cropping. It involves, uh, it include following cropping system, ठीक है। तो पैरेलल क्या होता है, पैरेलल का मतलब एक पौधे के साथ साथ वो भी चलेगा, या तो कुछ हिस्से तक चलेगा, पहले उसको बीच में काट लिया जाएगा, या तो जब तक इस वाले की लाइफ साइकिल कंप्लीट होगी तब तक इसकी भी लाइफ साइकिल कंप्लीट होगी। तो इतना समझ में आया? जैसे मान लीजिए मैंने, मैं जब सोइंग कर रहा था तो वीट की सोइंग किया, साथ में मैंने मस्टर्ड की भी सोइंग कर दिया। तो वीट और सोइंग एक साथ ग्रो हो रहे हैं, तो हो सके मस्टर्ड पहले ही मैच्योर हो जाए, उसकी हार्वेस्टिंग मस्टर्ड की पहले कर ली जाए, लेकिन वीट की बाद में की जाएगी। तो इसमें क्या होता है, एक आपका मेन क्रॉप होता है और एक आपकी सब्सिडरी क्रॉप होती है, जिसे हम कंपेनियन क्रॉप भी कहते हैं। तो इसमें दो हिस्से से हम लोग बात करते हैं। तो वही लिखा है, दो या दो से अधिक पौधे को उगाना एसोसिएशन में कुछ पार्ट के लिए या तो पूरे इंटायर पीरियड ऑफ टाइम के लिए on a same piece of a land और in a same life cycle, ठीक है, is known as parallel multiple cropping. तो इसमें पहला क्या आता है, मिक्स क्रॉपिंग। क्या आता है, मिक्स क्रॉपिंग। तो मिक्स का मतलब क्या होता है, जब आप दो या दो से अधिक पौधे को एक ही सेम पीस ऑफ लैंड पे लगाते हैं without any definite distinct row pattern. आपने कभी रो अरेंजमेंट नहीं रहेगा ना, वहाँ कोई पैटर्न फॉलो करना है, बस आपने सीड लिया दो पौधे का और दोनों पौधे के सीड को क्या किया, मिक्स करके लगा दिया। तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम बोलेंगे मिक्स क्रॉपिंग बोलेंगे। इतना समझ में आ रहा है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने क्या किया, मेज लिया, ग्रीन ग्राम लिया और पिजन पी लिया। तो पहले मेज मेज और ग्रीन ग्राम को एक साथ बो दिया, पिजन पी को भी एक साथ बो दिया। तो तीनों को एक साथ आपने क्या कर दिया, उगा लिया। जाहिर सी बात है तीनों को एक साथ आपने खरीफ सीजन में क्या कर लिया, सो कर लिया। तो इनका कोई पैटर्न बनाए होंगे, एक बार मेज की लाइन ले रहे होंगे या दो बार मेज की लाइन एक, ये तो इसमें कोई डिस्टिंक्ट रो पैटर्न नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि पहले आप पाँच लाइन उसकी बनाइए फिर एक लाइन उसकी सो करिए, ऐसा कोई कंडीशन नहीं होता है। इसमें जनरली क्या होती है, सीड को पहले ही मिक्स करके ब्रॉडकास्टिंग के थ्रू क्या कर लिया जाता है, सो कर लिया जाता है। ठीक है, ये बात समझ में आ गया मिक्स क्रॉपिंग। एग्जाम्पल इसके कुछ एडवांटेज हैं। मिक्स क्रॉपिंग ज़्यादातर यूज़ किया जाता है रेन फेड या ड्राई एरियाज़ में, क्योंकि वहाँ वाटर की जो अवेलेबिलिटी होती है बहुत कम होती है। जनरली क्या होता है, जो लेग्यूम क्रॉप्स होते हैं, दाल दलहनी फसलें होते हैं, उनके साथ क्या होता है, और जो ऑयल सीड क्रॉप्स होते हैं जैसे कि आपका ग्राउंड नट है, मस्टर्ड है एसेट्रा, ठीक है, तो जैसे कि आपकी मूंगफली है, सरसों है, ये सब जो होते हैं उनको मिक्स किया जाता है सीरियल्स क्रॉप के साथ। ठीक है, जैसे कि ज्वार है, बाजरा है। अभी जैसे हम लोग पढ़े मेज के साथ आपने बंगाल ग्राम या ग्रीन ग्राम सो कर दिया, तो मेज क्या है, भुट्टा, भुट्टा के साथ आपने क्या किया, Bengal gram and green gram क्या कर दिया, सो कर दिया। ठीक है, Sowing is done by drilling the mixture of seed. तो आप सोइंग कैसे करते हैं, ड्रिलिंग मशीन से करते हैं। ठीक है, with the help of seed drill और मॉर्गन, उसके पीछे मॉर्गन लगाते हैं सीड ड्रिल के पीछे, जिसके कारण कुप्पी टाइप का होता है, जिसके कारण आसानी से सोइंग आपकी हो जाती है मिक्स क्रॉप में। इस ज़्यादातर सीरियल्स क्रॉप्स को सो किया जाता है, एज अ मेन क्रॉप्स रखा जाता है, और पल्सेस और जो ऑयल सीड क्रॉप्स जिनके साथ हम उनको मिक्स करके बो रहे हैं वो एज अ सब्सिडी क्रॉप्स या माइनर क्रॉप्स के रूप में होते हैं, जो कि हम आपको स्टार्टिंग में बता दिए। एडवांटेज देख लेते हैं मिक्स क्रॉपिंग का। तो risk of failure of crop is less. जब आप दो क्रॉप लगा रहे हो तो जाहिर सी बात है एक जो क्रॉप अगर फेल भी हो जाए तो दूसरे क्रॉप से आपको क्या होगा, यील्ड मिलेगा और आप उससे अपनी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो जो रिस्क है फेलियर का वो कम हो जाता है। दूसरा, fulfil of daily requirement of food grains, oil seed and pulses. आपको एक ही सीजन में दो क्रॉप्स की उपलब्धता हो रही है, मतलब अवेलेबिलिटी हो रही है। जैसे कि आपको फूड ग्रेन्स के साथ साथ आपको सीरियल्स भी मिल जा रहे हैं और आ, मतलब लेग्यूम्स भी मिल जा रहे हैं, ऑयल सीड क्रॉप्स भी मिल जा रही है। थर्ड अगर एग्जांपल की बात देखा जाए, थर्ड की बात किया जाए तो improve fertility of the soil if legumes are taken as minor crops. तो अगर आप लेग्यूम्स को ले रहे हो तो जाहिर सी बात है लेग्यूम्स क्या करेगा, नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगा। तो जाहिर सी बात है जो सॉइल के अंदर जो नाइट्रोजन की नाइट्रोजन की अवेलेबिलिटी थी उसको क्या करेगा, वो इंक्रीज करेगा, उसको बढ़ा देगा। जब उसको बढ़ाएगा तो जाहिर सी बात है सॉइल की जो fertility level थी वो इम्प्रूव हो जाएगी, तो वो होता है, ठीक है। Better distribution of labour throughout the crop field, तो आप क्या करेंगे, लेबर को बहुत बेटर यूटिलाइजेशन कर पाएंगे, पूरे फील्ड में अच्छे से उनका यूज़ कर पाएंगे। अगर एक ही पौधा लगाए होते तो वहाँ तक लेबर जाता, उसके बाद वाली जो फील्ड है जो उसमें कुछ है ही नहीं तो वहाँ नहीं जाता। तो लेबर का भी आप अच्छे प्रकार से क्या करते हैं, यूटिलाइजेशन कर पाते हैं, ठीक है। इंक्रीज ग्रॉस मॉनेटरी रिटर्न, आपको बहुत ज़्यादा इनकम होता है क्योंकि आपको एक मेन क्रॉप्स के साथ एक माइनर क्रॉप्स की भी यील्ड मिल रही है, तो जाहिर सी बात है आपकी जो ओवरऑल इनकम थी वो बढ़ेगी। उसके बाद क्या है, well balance cattle feed is obtain, क्योंकि आप साथ में मेन क्रॉप्स के साथ साथ कुछ और भी सब्सिडरी क्रॉप्स भी आप उगा रहे हैं, तो उनसे जो आपका चारा मिल रहा है, जो एज अ वेस्ट मटेरियल मिल रहा है, वो आप एज अ कैटल फील्ड के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। Safeguard against pest and diseases, जब आप मिक्स क्रॉपिंग करते हैं तो आपके मेन क्रॉप्स के किनारे किनारे अगर आप सोइंग कर रहे हैं, कुछ ऐसे पौधे लगा रहे हैं, किसी भी डेफिनेट पैटर्न में आप लगा रहे हैं, किसी भी डेफिनेट रो अरेंजमेंट में लगा रहे हैं, क्योंकि यहाँ कोई बाउंडेंस नहीं होता इस प्रकार के आ, मिक्स क्रॉपिंग में, तो ये क्या करता है, आपकी आ, जो मेन क्रॉप्स है उसमें जो डिजीज़ और पेस्ट का जो इन्फेस्टेशन होने वाला है उसको रोकने का काम करता है। एक प्रकार का प्रोटेक्शन भी आपका मेन क्रॉप्स को मिलता है as a by the help of mix cropping, ठीक है। Full utilization of space and available plant nutrient, जो जो आपका स्पेस था, जब आप एक ही पौधे लगा रहे थे तो बीच में स्पेस बहुत ज़्यादा था। अगर हम इस तरह समझने की कोशिश करें, आप अगर वीट लगा रहे थे, क्या लगा रहे थे, वीट की सोइंग कर रहे थे, तो आपका जो ये वीट का पौधा है, ये क्या है आपका वीट का पौधा है, तो जो वीट का पौधा था उसमें क्या हो रहा था, ये जो बीच में जगह खाली था ये आपका वेस्ट जा रहा था। लेकिन जब आप यहाँ मस्टर्ड उगाना शुरू कर दिए तो आपका ये स्पेस का यूटिलाइजेशन अच्छा होने लगा। ये बात समझ आ रही है आपको? तो यही चीज़ है। तो आप स्पेस का यूटिलाइजेशन कर रहे हैं और प्लांट न्यूट्रिएंट का भी अच्छा खासा यूटिलाइजेशन कर रहे हैं इन अ मिक्स क्रॉपिंग। अब डिसएडवांटेज की बात किया जाए, किसकी बात करेंगे हम लोग, डिसएडवांटेज की। तो sometime control of pest disease and weeds become difficult. जाहिर सी बात है जब एडवांटेज होगा तो उसके डिसएडवांटेज भी होंगे। तो इसके डिसएडवांटेज क्या है कि अगर आप मान लीजिए सीड मिक्स करके सो कर दिए, तो उस दौरान क्या होता है, जब पौधे कभी-कभी बड़े हो जाते हैं और वहाँ इंसेक्ट और पेस्ट का इन्फेस्टेशन बढ़ जाता है तो उस, उसमें क्या होता है कि आप एक पेस्टिसाइड स्प्रे कर रहे हैं तो जब आप कोई एक डेफिनेट रो पैटर्न में सो नहीं किए हैं तो वहाँ इंसेक्ट जो इंटरकल्चरल ऑपरेशन होते हैं, जैसे इंसेक्टिसाइड स्प्रे करना या पेस्टिसाइड स्प्रे करना है, तो वो मुश्किल हो जाता है, तो वो डिफ़िकल्ट हो जाता है, ठीक है। उनको कंट्रोल कर पाना या उनको उनका प्रिवेंटिव मेथड या कंट्रोल मेथड, ये सब दिक्कतें होना स्टार्ट हो जाती हैं। Sometime affect the yield of the main crop. जाहिर सी बात है, कभी-कभी आपने मान लीजिए ना, ना, ना जानते हुए भी आप अनजाने में स्प्रे कर दिए, तो जो आपका मेन क्रॉप्स है उस पर भी उसका, उस इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड का इस, आ, असर होता है, जिसके कारण कि जो आपकी यील्ड होती है वो कम हो जाती है। Adverse effect of insecticide and pesticide on the healthy crops. Harvesting with the help of a machinery is not possible. तो जो हार्वेस्टिंग होता है, क्योंकि आप कोई डेफिनेट पैटर्न में सो नहीं किए हो, एक पता चला एक राइस का है, फिर एक एक राइस का है, फिर इसके बाद एक बंगाल ग्राम, फिर एक राइस है, फिर एक बंगाल ग्राम, इस टाइप का अगर पैटर्न हो रहा है तो आप हार्वेस्टिंग कैसे करोगे? कोई मशीन वशीन यूज़ नहीं कर सकते, आपको हर हालत में मैनुअली हार्वेस्टिंग करनी पड़ेगी, जो कि बहुत ज़्यादा टफ और टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस बन जाता है, ठीक है। टाइप्स ऑफ मिक्स क्रॉपिंग की बात किया जाए, आगे चलते हैं, टाइप्स ऑफ मिक्स क्रॉपिंग की बात करेंगे। मिक्स क्रॉपिंग में अगर देखा जाए तो पहला आता है मिक्स क्रॉप। तो seeds of different crops are mix together and then sown either in lines और broadcast is no mix crop. तो इसमें अभी बता दिए कि मिक्स क्रॉप में क्या होता है, उनके सीड को पहले ही हम क्या कर लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं और उसको ब्रॉडकास्टिंग के थ्रू या लाइन में सोइंग कर, कर देते हैं। उनको हम ऐसे, अ, क्रॉप्स को हम मिक्स क्रॉप कहते हैं। नेक्स्ट है कंपेनियन क्रॉप। कंपेनियन का मतलब होता है साथी, अ, हेल्पर, आपको मदद करने वाला। तो जो इनके जो सीड होते हैं उनको मिक्स नहीं करते हैं आप, और क्या करते हैं, but different crops are sown in different rows is known as companion crop है। इनमें जब आप एक डेफिनेट रो पैटर्न में अगर वही सोइंग कर रहे हैं तो उसको आप कंपेनियन क्रॉप कहते हैं। क्या कहते हैं? कंपेनियन क्रॉप कहते हैं। जैसे एग्जांपल लेते हैं, ये आपका वीट का क्रॉप है, ठीक है। उसके बाद क्या किए आप, उसके बाद आप क्या किए, ये जब आपका वीट का क्रॉप है तो ये जो आपका क्रॉप है ये मस्टर्ड है, फिर आपका वीट क्रॉप आया, फिर आपके यहाँ क्या आया, मस्टर्ड आया। क्या आया? मस्टर्ड आया। बात समझ आ रहा है? तो इस टाइप का क्या हो गया, पैटर्न में अगर, अगर आप सोइंग कर रहे हैं तो उसको आप क्या बोलेंगे, कंपेनियन क्रॉपिंग बोलेंगे, ठीक है। अगला है गार्ड क्रॉप। गार्ड क्रॉप का मतलब क्या होता है, गार्ड करना मतलब सिंपल सी बात क्या है, वो प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। किसका काम करेगा, प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। The main crop is sown in the centre. अब देखिए मेन क्रॉप को सेंटर में सो कर दिया, उसके किनारे किनारे एक प्रकार की आप सोइंग करते हैं, उसी को हम गार्ड क्रॉप करते हैं। ज़्यादातर आपको उसमें कॉटन में देखने को मिलता है। जैसे ये कॉटन है, ये फील्ड है आपका, यहाँ आपने कॉटन लगाया है, क्या लगाया है, कॉटन लगाया है। तो इनके किनारे किनारे आप क्या करेंगे, ये कॉटन लगा दिया आपने, लाइन सोइंग में कर दिया, कॉटन की सोइंग कर दी, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ जो है किनारे किनारे क्या है, किनारे किनारे क्या करेंगे, एक प्रकार का हम दूसरा पौधा लगाएंगे, जिसे हम क्या कहेंगे, गार्ड क्रॉप कहेंगे, जो कि हम ओकरा लगाते हैं। क्या लगाते हैं, ओकरा, ओकरा, ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, ओकरा लगाते हैं, ठीक है। तो उसी को हम बोलते हैं गार्ड क्रॉप। समझ में आ गया। तो यहाँ लिखा भी है the main crop is sown in the centre surrounded by the hardy crop to provide protection to the main crop, जो कि मेन क्रॉप को प्रोटेक्ट करता है उसे हम गार्ड क्रॉप कहते हैं। जैसे safflower, uh, surround with, um, around wheat, mestra around sugar cane, sugar cane के किनारे किनारे आप मेस्टा लगा देते हैं या सेफ्लावर लगा देते हैं आपने, आप वीट के किनारे किनारे। और मैंने एग्जांपल दिया था कॉटन के किनारे किनारे आपने क्या लगा दिया, आ, कॉटन के किनारे किनारे आपने ओकरा लगा दिया, जो कि मालवेसी फैमिली। और यहाँ जनरली क्या होता है, दोनों की फैमिली सेम होती है। क्या होती है, सेम हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अगमेंटिंग क्रॉप किसकी बात करेंगे, अगमेंटिंग क्रॉप की बात करेंगे। Sub crops are sown to supplement the yield to of main crops. The sub the sub crop is called augmenting crops, ठीक है। तो ये क्या होता है, सब क्रॉप एक मेन क्रॉप्स के साथ साथ आप एक उसकी सब्सिडरी क्रॉप भी सो कर लेते हैं, जो कि उस क्रॉप के यील्ड को बढ़ाता है, उसी को हम अगमेंटिंग क्रॉप्स कहते हैं, ठीक है। कुछ एडवांटेज जान लेते हैं अगमेंटिंग क्रॉप्स के, ठीक। Better utilization of available resources, जो भी आपकी अवेलेबल रिसोर्सेज है उसका परफेक्ट यूटिलाइजेशन हो सके। Insurance of against total failure of crop, तो आप जब, अ, एगमेंटिंग क्रॉप लगाते हैं जिससे कि आपकी यील्ड बढ़ जाती है, वो एक इंश्योरेंस देता है कि अगर ये यील्ड लॉस होती है, ये पौधा लॉस होता है, लेकिन दूसरा वाला तो आपको रहेगा ना, वो तो कुछ ना कुछ तो उपज देगा, ठीक है। Higher yield unit per unit area, तो एक पर्टिकुलर टाइम में आपको एक यील्ड, एक पर्टिकुलर फील्ड से आपको ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड होती है। Less incidence of pest and disease, जाहिर सी बात है जो पेस्ट और डिजीज़ का जो इंसिडेंस होने वाला होता है वो ऑगमेंटिंग क्रॉप में, क्योंकि आप दो पौधे एक साथ बो रहे हो तो जाहिर सी बात है जो पेस्ट का इन्फेस्टेशन होगा किसी एक पौधे पे ज़्यादा होगा, एक टाइप के पौधे पे ज़्यादा होगा, दूसरे पौधे पे तो होगा नहीं। तो ये होता है लेस इंसिडेंस देखने को मिलता है। Importance improvement of soil structure, जाहिर सी बात है आप जब uh, जैसे या सीरियल्स के साथ आप लेग्यूमिनस क्रॉप को अगर सो कर रहे हो तो जाहिर सी बात है कि आपकी सॉइल स्ट्रक्चर या soil fertility और या सॉइल जो कंडीशन है वो जाहिर सी बात है धीरे धीरे क्या होने लगती है, इम्प्रूव होने लगती है, soil fertility भी बढ़ता है, ठीक है। अभी बताएं डिसएडवांटेज क्या है, जाहिर सी बात है हर चीज़ के कोई ना कोई एडवांटेज होता है और कुछ डिसएडवांटेज होता है, तो इसके जो डिसएडवांटेज हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। Difficult to carry out different field operation, देखिए जितने भी अगर आप देखा जाए, आप क्रॉपिंग सिस्टम की बात कर रहे हैं या मिक्स क्रॉपिंग की बात कर रहे हैं, तो इनमें क्या होता है, कॉमन क्या है डिसएडवांटेज देखने को मिलता है, जो कि एक इंटरकल्चरल जो ऑपरेशन है, जो कि वीडिंग है, होइंग है और ये सारी जो ऑपरेशन है, हार्वेस्टिंग है, इसमें क्या होता है दिक्कतें आती हैं, क्योंकि आप एक डेफिनेट रो पैटर्न में आप सोइंग तो किए नहीं हैं, तो जाहिर सी बात है कि आप वीडिंग करेंगे या पेस्ट मैनेजमेंट करेंगे, ठीक है, होइंग करेंगे, उसमें आपको दिक्कतें देखने को मिलती हैं। मोर लेबर रिक्वायरमेंट, ज़्यादा रिक्वायरमेंट होगा, जाहिर सी बात है जब आप एक मान लीजिए केवल एक पौधा बोए थे, आप बस राइस बोए थे, तो राइस का जो वहाँ जो भी लेबर की रिक्वायरमेंट होगी वो कम होगी, लेकिन राइस के साथ साथ आप एक और पौधा उगा ले रहे हैं तो वहाँ क्या होगा कि दो पौधे आ गए, दोनों में लेबर रिक्वायरमेंट की संख्या क्या होगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। Due care due care is needed while selecting crops, तो जब आप सेल क्रॉप को सेलेक्ट करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत होती है कि हो ऐसा ना हो कि एक पौधे के चक्कर में आपको दूसरा पौधा का क्या हो जाए, लॉस हो जाए, ठीक। अब हम लोग इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं क्योंकि अभी बहुत बड़ा बड़ा टॉपिक है, उसको हम लोग बाद में नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है, अभी तक आप इस चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। ठीक है, इस वीडियो को लाइक करिए और आपको अगर कोई डाउट रह जाता है कि क्वेरी है, कोई इम्प्रूवमेंट है, कोई सजेशन देना है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और इस हम इसी तरह वीडियो नए नए वीडियो देख आ, देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए जिससे कि इस वीडियो का लाभ बाकी लोग भी उठा सकें। ठीक है, और अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye students.